नमस्कार दोस्तों, आज मैं एचडीएफसी बैंक का स्टॉक का डिविडेंड वीडियो लगा रहा हूं, लेकिन आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक they दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। आवास विकास वित्त निगम लिमिटेड एचडीएफसी निजी क्षेत्र में एक बैंक स्थापित करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई से सैद्धांतिक रूप से अनुमोदन प्रदान करने वाली पहली कंपनी में से एक थी। एचडीएफसी बैंक एक सार्वजनिक रूप से आयोजित बैंकिंग कंपनी है। बैंक को अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में एचडीएफसी बैंक लिमिटेड के नाम से शामिल किया गया था, जिसका पंजीकृत कार्यालय मुंबई, भारत में है। यह खुदरा बैंकिंग, थोक बैंकिंग और ट्रेजरी संचालन सहित कई प्रकार की बैंकिंग और वित्तीय सेवाएं प्रदान करने में लगी हुई है। इसे एचडीएफसी लिमिटेड द्वारा प्रवर्तित किया जाता है, जिसकी 30 सितंबर 2020 तक 19.32% की हिस्सेदारी है। वर्तमान में HDFC bank limited HBL Bharat में निजी क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है। एचडीएफसी बैंक का बुक वैल्यू चार सौ छियालीस रुपया है और करंट मार्केट प्राइस सोलह सौ पैंसठ रुपया है। साढ़े बारह सौ से तेरह सौ के बीच में मैंने कई बार इस पर वीडियो बनाया था और मैंने इन्वेस्टमेंट करने के लिए कहा था। कंपनी पिछले पाँच वर्षों में 20% की सीएजीआर लाभ वृद्धि दर्ज की है। कंपनी का सेल पिछले दस वर्षों में पाँच गुना से भी अधिक हुआ है, यानी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए इस कंपनी को फाइव में से फाइव स्टार दे सकते हैं। कंपनी की प्रॉफिट की बात करें तो यह पिछले दस वर्षों में अपना प्रॉफिट दस गुना कर चुका है। इस कंपनी की सेल और प्रॉफिट को देखते हुए हम यह कह सकते हैं कि यह कंपनी लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करने के लिए सेफ और बढ़िया कंपनी है। कंपनी का प्रमोटर पच्चीस दशमलव छः प्रतिशत, एफ आई आई बत्तीस दशमलव एक प्रतिशत, डी आई आई अट्ठाईस दशमलव एक प्रतिशत है। यहाँ पर एफ आई को जो देख रहे हैं, यह एच डी एफ सी के सारे स्टॉक में यह अच्छा माल रखता है, क्योंकि इन्हें लगता है कि यह इसका प्रमोटर ईमानदार है। कंपनी समय समय पर डिविडेंड भी देती है और एच डी एफ सी में जिसका स्टॉक है उनके लिए एक अच्छी खबर है कि इनकी डिविडेंड प्लस क्वार्टर रिजल्ट की मीटिंग 15 अप्रैल को रखा गया है। डिविडेंड आते ही मैं तुरंत चैनल पर अपडेट कर दूंगा और रिकॉर्ड डेट का अपडेट उसी दिन मैं चैनल पर कर दूंगा।